नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ही YouTube चैनल star rides पर। तो दोस्तों आज आपके सामने खड़ी है tata lpt 1916, जो कि tata ने हाल ही में लॉन्च की है। तो आज की इस वीडियो में इस गाड़ी का फुल डिटेल रिव्यू करने वाला हूं। अभी जो आपके सामने खड़ा है जो केबिन विद लोड बॉडी के साथ में है, इसमें आप चेचिस भी ले सकते हो, इसमें आप काउल ट्रक भी ले सकते हो और इसके साथ ही आप स्लीपर केबिन भी ले सकते हो। इसमें आपको अलग अलग लोड बॉडी की लंबाई के हिसाब से गाड़ी मिल जाती है, जैसे बीस फीट, बाईस फीट, चौबीस फीट और बत्तीस फीट का ऑप्शन भी मिल जाता है। और दोस्तों इस गाड़ी को आप अलग अलग पर्पज के हिसाब से खरीद सकते हो, जैसे पार्सल, कुरियर, मेडिकल, फल सब्जी, इंडस्ट्रियल कंपनी, धान अनाज और टेक्सटाइल कंपनी, सीएनजी टैंक आदि कई सारे यूज के लिए गाड़ी को खरीद सकते हो। और शुरुआत करते हैं पहले फ्रंट लुक से। तो फ्रंट का लुक ऐसा कुछ नजर आने वाला है, बहुत ही सादा सिंपल लुक आता है गाड़ी का फ्रंट से। काफी शानदार आपको कलर मिल जाता है और साथ ही काफी बड़ी आपको विंडशील्ड मिल जाती है। बीचों बीच प्रोक्सिमिटी मिरर, साइड में आपको पार्किंग लाइट मिल जाते हैं सेफ्टी के लिहाज से। और साथ ही यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं काफी अच्छी क्वालिटी के वाइपर्स, जिसके ऊपर वॉशर जेट भी मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको मिल जाते हैं ग्रैब हैंडल, जिसकी सहायता से आप मैनुअली क्लीन कर सकते हो विंडशील्ड को। साथ ही यहाँ पर आपको बड़ी सी रिफ्लेक्टेड टेप देखने को मिल जाती है। बीचों बीच tata की क्रोम बेजिंग काफ़ी शानदार लगती है। और इसके नीचे की तरफ आपको मिल जाते हैं tata का लोगो क्रोम में। और ऐसे कुछ आपको ग्रिल देखने को मिलेगी रेडिएटर के लिए। साथ ही बात करते हैं इसकी हेडलाइट सेटअप की, तो यहाँ पर आपको हेलोजन बेस लाइट मिलने वाले हैं सिंगल चैम्बर पार्किंग लाइट के साथ में। यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाता है। और दोस्तों सेफ्टी के लिए यहाँ पर आपको डबल बम्पर मिल जाते हैं। बम्पर के बीचों बीच यहाँ पर आपको टो हुक देखने को मिल जाते हैं, काफ़ी मजबूत, भगवान ना करे इसकी जरूरत पड़े आपको। और यहाँ पर आपको अगर लाइट लगवानी है तो लगवा सकते हो, स्पेस मिल जाता है। और नीचे की तरफ देखें तो हमको देखने को मिलता है इसका मजबूत बम्पर, जो कि चेचिस पर लगा हुआ है, काफ़ी मजबूत है ये बम्पर और काफ़ी अच्छी सेफ्टी रहती है इससे। और दोस्तों ये है गाड़ी का ओवरऑल फ्रंट लुक, काफ़ी शानदार। यहाँ पर आपको मिलने वाला है उन्नीस सोलह की बेजिंग क्रोम में, जो कि इसका नाम है गाड़ी का। और ऐसे कुछ नजर आने वाले हैं गाड़ी साइड से, आप चेक कर सकते हो। काफी बड़े बड़े यहाँ पर आपको ग्लास मिल जाते हैं। ऊपर की तरफ आपको मिलने वाला है वाइड एंगल मिरर, जिसकी सहायता से आप नीचे की जगह सारी कवर कर सकते हो। और यहाँ पर भी आपको काफी बड़े बड़े ग्लास देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा गाड़ी का मॉडल वगैरह, सारी जानकारी इसके ऊपर लिखी हुई है, वीडियो रोककर आप चेक कर सकते हो। नीचे देखे तो यहाँ पर आपका एफी का स्टिकर देखने को मिलेगा, फ्यूल एफिशिएंट गाड़ी है। यहाँ पर आपको पट्टी देखने को मिलेगी। और इस गाड़ी में आपको मिलता है tata का फ्लीट सिस्टम, जिसकी सहायता से आप गाड़ी की सारी जानकारी रख सकते हो। गाड़ी में कितना डीजल है, कितना यूरिया है, कब गाड़ी की सर्विस करानी है, सारी जानकारी इसके माध्यम से आपको मिलती रहेगी। आगे चलते हैं तो यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं ऐसा कुछ इसके डोर हैंडल, बिल्कुल सिंपल सादे। यहाँ से आप डोर लॉक अनलॉक कर सकते हो। गाड़ी काफी ऊंची है तो यहाँ पर आपको चढ़ने में आसानी हो, उसके लिए यहाँ पर आपको फुट स्टेप मिल जाते हैं लोहे के। और बात करते हैं इसके टायर साइज की, तो यहाँ पर आपको मडगार्ड मिल जाते हैं टायर के ऊपर। टायर के ऊपर यहाँ पर इंडिकेटर मिल जाता है। और दोस्तों बात करते हैं इसके टायर साइज की, तो यहाँ पर आपको दो सौ पिचानवे बट्टा नब्बे आर बीस के टायर मिलने वाले हैं और ये रेडियल टायर हैं और इन टायर से आपको काफी अच्छा माइलेज भी मिलने वाला है। साथ ही बात करते हैं इसके फ्रंट सस्पेंशन की, तो यहाँ पर आपको पैराबोलिक लिप्स रिंग सस्पेंशन मिलने वाले हैं, चार पट्टे कबाड़ी मिल जाते हैं टेलीस्कोपिंग शॉक एब्जॉर्बर के साथ में। और यहाँ पर आपको एंटी रोल बार सिस्टम भी मिल जाता है और अंदर की तरफ लगा हुआ इसका रेडिएटर और यहाँ पर आपको फिल्टर वगैरह देखने को मिल जाते हैं। और काफी हेवी और मजबूत आपको एक्सल मिलने वाला है गाड़ी का, आप चेक कर सकते हो। और दोस्तों गाड़ी का इंजन इसके केबिन के नीचे की तरफ है, तो यहाँ पर आपको फुली टिल्टेबल केबिन मिलने वाला है। इसको ऊपर करके गाड़ी के इंजन में कोई प्रॉब्लम हो जाए तो ठीक करवा सकते हो। यहाँ पर आपको हैंडल वगैरह देखने को मिल जाते हैं।
जिसकी सहायता से इसको ऊपर कर सकते हो। और यहाँ पर आपको एयर के वेंट्स देखने को मिल जाते हैं, जिससे आपको घुटन महसूस नहीं होती है। यहाँ पर आपको स्लाइडिंग विंडो मिल जाते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आपको सारी जानकारी दी है किस प्रकार से केबिन को ऊपर करना है, किस प्रकार से नीचे करना है, इसको चेक करके आप इसको ऑपरेट कर सकते हो। यहाँ पर आपको मिल जाता है इसका गियर ऑयल और ये है इसका इंजन, tata का खुद का ये इंजन है। और ये इंजन चार सिलेंडर का होने वाला है जो कि तैंतीस सौ सीसी का है। और इस इंजन से आपको पावर मिलती है एक सौ साठ एच पी की और ये गाड़ी टॉर्क निकाल कर देती है आपको चार सौ पिचहत्तर एन एम का, जो काफ़ी ज़्यादा है। और साथ ही ये गाड़ी BS6phase2 वाली है। यहाँ पर आपको सारे फिल्टर देखने को मिल जाते हैं। और यह है काफ़ी बड़ा इसका गियर बॉक्स जो कि आप चेक कर सकते हो। और यह है गाड़ी का साइलेंसर, BS6 होने के कारण इसका साइलेंसर भी चेंज किया है कंपनी द्वारा। और इस गाड़ी की स्पीड लिमिट है अस्सी किलोमीटर प्रति आवर की। और दोस्तों चलती हुई गाड़ी में कोई बाइक वगैरह ना घुस पाए उसके लिए यहाँ पर आपको सेफ्टी के लिए जाली दी गई है। और साथ ही यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर के साथ में टर्न इंडिकेटर मिल जाता है। और चेचिस पर देखने को मिलती है इसकी बैटरी, जो कि सिंगल बैटरी है बारह वोल्ट की। यहाँ पर आपको कट ऑफ स्विच मिल जाता है, इसमें आपको डबल बैटरी नहीं मिलती है। आगे की तरफ चलते हैं, देखने को मिलता है इसका एयर प्रेशर टैंक काफी बड़ी साइज में, और ये सिंगल टैंक है, इसमें आपको एक ही टैंक मिलता है काफी बड़ी साइज में। और दोस्तों ऐसे कुछ है गाड़ी की रियर प्रोफाइल, आप चेक कर सकते हो। ये बाईस फीट में खड़ी है हमारे साथ में, इसमें आप बीस फीट भी ले सकते हो, चौबीस फीट ले सकते हो, बत्तीस फीट ले सकते हो। जिस प्रकार की गाड़ी को आपकी जरूरत है उस प्रकार की गाड़ी आप ले सकते हो, हर प्रकार का आपको ऑप्शन मिल जाता है। और ऐसा कुछ है गाड़ी का रियर प्रोफाइल, आप चेक कर सकते हो, काफी हाइट इसकी ऊंची है। दोस्तों बात कर लेते हैं इसके ग्रॉस व्हीकल वेट की, GVW की। तो इसका GVW है अठारह हज़ार पाँच सौ के जी और इस गाड़ी से आपको पेलोड मिलता है बारह टन का, कंपनी द्वारा पासिंग आती है बारह टन। और दोस्तों इस गाड़ी से आपको ग्रेडिबिलिटी मिलती है इक्कीस से पच्चीस परसेंट, जो काफी बेहतर है। और साथ ही आपको मिलने वाले हैं काफी बड़े बड़े यहाँ पर आपको मडगार्ड लोहे के, और साथ ही यहाँ पर आपको डबल टायर मिलने वाले हैं, छह चौकों में टोटल गाड़ी है। पीछे भी यहाँ पर आपको सेम टायर साइज मिलने वाले हैं। और दोस्तों बात करते हैं इसके रियर सस्पेंशन की, यहाँ पर आपको semi elliptical leaf spring suspension मिलने वाले हैं। पट्टे कमानी वाला आपको सस्पेंशन मिल जाता है हेल्पर कमानी के साथ में। और साथ ही इसके पीछे आपको मिलने वाला है इसका स्पेयर व्हील, चेचिस पर ही है तो इसको निकालने में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, आराम से निकल जाएगा। और इसके पीछे भी स्टिकर लगाया गया है जिसके सहायता से आप चेक कर सकते हो गाड़ी कौन सा मॉडल है। चलते हैं गाड़ी के पीछे की तरफ, तो यहाँ पर आपको मिलने वाला है रिवर्स पार्किंग सेंसर, टोटल चार यहाँ पर आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, जिसकी सहायता से आप आराम से गाड़ी को पीछे ले सकते हो। और यहाँ पर आपको हेलोजन में टेल लैम्प मिलने वाले हैं जो कि आप चेक कर सकते हो, इसमें आपको DRL नहीं मिलते हैं। और यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं ये बुश, जिसकी सहायता से आप डाला ओपन कर सकते हो। और यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं क्रॉस मेंबर, और काफ़ी मजबूत यहाँ पर आपको चेचिस देखने को मिल जाते हैं, आप चेक कर सकते हो। और नीचे आपको मिल जाते हैं मजबूत बम्पर व्हाइट कलर में, आप चेक कर सकते हो, डबल बम्पर है ये। और काफी बड़े बड़े यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं और यहाँ से आप डाला ओपन कर सकते हो। और साथ ही ऊपर की तरफ देखें तो ऊपर आपको और लाइट मिल जाती है रेड कलर में। और साथ ही अब चलते हैं गाड़ी के अंदर, तो यहाँ पर आपको ऐसा कुछ इसकी लोड बॉडी मिलने वाले हैं, काफ़ी मजबूत आपको लोड बॉडी मिल जाती है, आप चेक कर सकते हो। और यहाँ पर आपको मिलने वाला है इसका एक्सल काफी मजबूत डिफरेंशियल के साथ में। और दोस्तों इस साइड आपको मिलने वाला है इसका डीजल टैंक जो कि तीन लीटर का है और इसमें आपको टैंक लोहे का देखने को मिलता है और साथ ही इसको लॉक भी कर सकते हो यहाँ से आप। और इसके टैंक के पास में देखने को मिलता है इसका यूरिया टैंक, जो कि आप चेक कर सकते हो, फुली पॉलीमर का आपको टैंक मिलने वाला है। और दोस्तों इसके पास में आपको मिलने वाला है इसका एयर फिल्टर, जिसको आपको टाइम टाइम पर चेंज करवाना है, ना कि इसको क्लीन करना है, ताकि आपको ज़्यादा माइलेज मिले और इंजन में कोई भी दिक्कत ना आए। और यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा एयर इंटेक देखने को मिल जाता है। और दोस्तों कंपनी द्वारा आपको वारंटी मिल जाती है तीन साल की या फिर तीन लाख किलोमीटर की, काफ़ी बेहतर आपको वारंटी भी मिल जाती है गाड़ी में। और दोस्तों अब बात करते हैं इसके चाबी की और इसके इंटीरियर की, क्या क्या आपको मिलने वाला है। तो यहाँ पर आपको ऐसी कुछ इसकी चाबियाँ मिलने वाली हैं। टोटल यहाँ पर आपको छह चाबियाँ मिल जाती हैं गाड़ी की, डी एफ की और गाड़ी की मेन स्विच की। तो यहाँ से इसको अनलॉक करते हैं, बहुत ही ईजी यहाँ से डोर ओपन हो जाता है और काफ़ी हेवी यहाँ पर आपको डोर मिलने वाला है, जो कि आप चेक कर सकते हो। यहाँ पर आपको बोतल होल्डर मिल जाता है काफ़ी स्पेस के साथ में, door handle, door opener, door up down करने के लिए। और साथ ही यहाँ पर आपको डबल फुट स्टेप मिल जाते हैं और काफ़ी स्मूथ यहाँ पर आपको एबीसी पेडल देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से हुड ओपन कर सकते हो। और बात करते हैं इसके सीट की, तो यहाँ से आप आगे पीछे एडजस्ट कर सकते हो, सीट को आप रिक्लाइन कर सकते हो यहाँ से, और साथ ही सीट को आप ऊपर नीचे भी कर सकते हो। काफ़ी कंफर्टेबल सीट मिलने वाले हैं। और अब चलते हैं गाड़ी के अंदर, तो यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं जो कि लोहे के हैं। और चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो गाइस ये चेक करो गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील, बहुत ही प्यारा आपको स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, बीचों बीच tata का लोगो मिल जाता है सिंगल हॉर्न के साथ। और दोस्तों ये पावर स्टीयरिंग है और ये टिल्ट एंड टेलीस्कोप भी हो जाते हैं, ऊपर नीचे आगे पीछे हो जाता है। इन सब चीजों से आप गाड़ी लंबी चला सकते हो बिना थके हुए। और साथ ही यहाँ से आप म्यूजिक सिस्टम लगवा सकते हो, यहाँ पर आपको ब्लोअर मिल जाते हैं और साथ ही स्टीयरिंग के पास से आपको लाइट्स के कंट्रोल मिल जाते हैं, आराम से ऑपरेट कर सकते हो। और इस साइड देखें तो हमको देखने को मिलता है इसके वाइपर के कंट्रोल और क्रूज कंट्रोल, काफी शानदार आपको फीचर मिल जाता है क्रूज कंट्रोल, जिसकी सहायता से आप गाड़ी को और लंबी चला सकते हो। और यहाँ पर आपका चाबी को करते हैं इंसर्ट और बात करते हैं इसके क्लस्टर की, तो यहाँ पर आपको ऐसा कुछ इसका क्लस्टर मिलने वाला है। और इसके बीचों बीच देखने को मिलेगी आपको बड़ी सी एमआईडी स्क्रीन, जो कि आप चेक कर सकते हो। यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो, बटन मिल जाते हैं। नीचे की तरफ देखें तो हमको देखने को मिलता है हैजार्ड लाइट का बटन व रीजनरेशन का बटन। और स्टीयरिंग के इस साइड देखने को मिलता है आपको हेवी व लाइट के बटन, जिसकी सहायता से आप ज़्यादा लोड हो तो हेवी पर चला सकते हो और कम लोड हो तो लाइट पर चला सकते हो, जिससे आपको ज़्यादा माइलेज मिलने वाला है। और यह है गाड़ी का हैंड ब्रेक, जो कि आप चेक कर सकते हो। और इस साइड देखें तो हमको देखने को मिलता है यहाँ पर आपको हेल्प का बटन और काफी स्पेस मिल जाता है आपको डैशबोर्ड पर, चेक कर सकते हो। यहाँ से आप चार्जर कर सकते हो फोन को, यहाँ पर आपको ब्लोअर मिल जाते हैं, इसको कंट्रोल कर सकते हो ब्लोअर को। यहाँ पर आपको चार्जर करने का और सॉकेट मिल जाता है। और गाइस बात करते हैं इसके गियर बॉक्स की, तो यहाँ पर आपको फुली सिंक्रोमेश गियर बॉक्स मिलने वाला है, पांच फॉरवर्ड और एक रिवर्स गियर मिल जाता है। आप चेक कर सकते हो, काफी स्मूथ ऑपरेटेड है यह गियर लीवर। और ऐसे कुछ इसकी सीट मिलने वाले हैं पैसेंजर वाली, दो बंदे आराम से बैठ सकते हैं एक हेड रेस्ट के साथ में, और काफ़ी बेहतर आपको सीट क्वालिटी मिलने वाले हैं। इस साइड आपको लोकेबल ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है, स्पीकर लगाने का स्पेस के साथ में। यहाँ पर आपको सनवाइजर भी मिल जाता है। और बात करते हैं इसके रूफ की, तो यहाँ पर आपको ऐसी कुछ इसकी छत मिलने वाले हैं, इसको आप साफ भी कर सकते हो पानी से। यहाँ पर आपको रूफ लाइट मिल जाती है जो कि फुली एलईडी है, यहाँ पर आपको स्लाइडिंग विंडो मिल जाती है। और दोस्तों ये गाड़ी स्लीपर केबिन के साथ में नहीं है तो यहाँ पर आपको स्लीपर सीट भी नहीं मिलती है। इसमें आप स्लीपर सीट भी ले सकते हो स्लीपर केबिन के साथ में। यहाँ पर आपको ऐसा कुछ इसका पैसेंजर डोर मिलने वाला है। इस साइड भी आपको बोतल होल्डर देखने को मिल जाता है। गाड़ी की विंडशील्ड काफी बड़ी है तो आपको गाड़ी चलाने में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। काफी अच्छी विजिबिलिटी है गाड़ी के अंदर। तो दोस्तों ये था इस गाड़ी का फुल डिटेल रिव्यू। कैसा लगा आपको कमेंट जरूर करें। क्या आपको इस वीडियो में कमी लगी, अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए तो कमेंट जरूर करें। और साथ ही ऐसे ही वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और गाइस बात करते हैं इसकी कीमत की, तो इसकी एक शोरूम कीमत और ऑन रोड कीमत अपने नज़दीकी शोरूम में जाकर चेक करें, क्योंकि हर एक स्टेट में थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है कीमत। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।